नमस्कार, सभी का स्वागत है Kuchaman Online Classes के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। साथियों, हम आज जो है एक चर्चा करने वाले हैं। आज की हमारी परिचर्चा का जो विषय है वो विषय रहेगा वरिष्ठ अध्यापक प्रथम प्रश्न पत्र को कैसे तैयार करें, नोट्स किस प्रकार से बनाए, हमारी जो पाठ्य सामग्री है वो क्या होनी चाहिए, पाठ्य सामग्री के अंदर हम कौन-कौन सी बुकों को जो है पढ़े, किस सब जो है कहाँ से कितने क्वेश्चन आते हैं, आपको वो सारी चीज़ें जो है हम इस के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे। तो सबसे पहले जो ये है कि सर हम जो सिलेबस है उसके लिए जो कोचिंग है वो कोचिंग कैसे करें, कोचिंग ऑफलाइन करें या ऑनलाइन करें, यानी कोचिंग जो है ऑफलाइन या ऑनलाइन। दूसरी बात, सर हम अभ्यास कैसे करें, अभ्यास। और तीसरी बात, जो बुक्स है इनकी अपन चर्चा करेंगे कि आपको कोचिंग ऑनलाइन करनी चाहिए, ऑफलाइन करनी चाहिए, कौन सी बुक आपको पढ़नी चाहिए, टेस्ट सीरीज जो है अभ्यास किस प्रकार से करना है, इन सभी बातों को लेकर के अपन चर्चा करेंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो ये है कि चाहे आप कोचिंग कर रहे हो या आप जो है बुक्स है आपके पास में, और एक बात आप सेल्फ स्टडी, चयन के लिए आपका जो है सेकंड ग्रेड में फर्स्ट पेपर अच्छा हो, क्योंकि सबसे चयन में बड़े योगदान रहता है फर्स्ट पेपर का। आपका फर्स्ट पेपर में जितना बढ़िया स्कोर होगा, आपकी जो है रैंक है या चयन के जो आसार है वो उतने ही शानदार होंगे, क्योंकि सब्जेक्ट सबका अच्छा होता है। आप जिस सब्जेक्ट से तैयारी करोगे, जैसे आप सामाजिक अध्ययन से तैयारी कर रहे हो या आप जो है विज्ञान से तैयारी कर रहे हो, गणित से तैयारी कर रहे हो, संस्कृत से तैयारी कर रहे हो, हिंदी से तैयारी कर रहे हो, अंग्रेजी से तैयारी कर रहे हो, तो आपका सब्जेक्ट आपका बहुत अच्छा होगा। सब्जेक्ट में सब अच्छे होते हैं, लेकिन सब्जेक्ट के साथ साथ आपका फर्स्ट पेपर कैसा है, आपकी फर्स्ट पेपर की तैयारी कैसी है, फर्स्ट पेपर के जो आपके 100 क्वेश्चन आ रहे हैं उनमें से आप कितने जो है अटेंड कर पा रहे हो और कितने क्वेश्चन आपके सही हो पा रहे हैं, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो यहां मैं बात करता हूं, चाहे आप कोचिंग कर रहे हैं, चाहे आप बुक्स पढ़ रहे हैं, लेकिन जो मेन मुख्य भूमिका है चयन में, जो सबसे बड़ी मुख्य भूमिका है, वो मुख्य भूमिका जो है आपकी किसकी रहेगी, सेल्फ स्टडी की रहेगी। मुख्य भूमिका आपकी किसकी रहेगी, सेल्फ स्टडी की जो है मुख्य भूमिका रहेगी। ठीक है, सेल्फ स्टडी पर जो है आपको मुख्य रूप से फोकस रखना है। ऐसा नहीं है कि कोचिंग से ही सिलेक्शन होता है, बिना कोचिंग के सिलेक्शन नहीं होता। तो सैकड़ों उदाहरण आपको ऐसे मिल जाएंगे जिन्होंने कोचिंग नहीं की, सिर्फ बुकों का अध्ययन किया, सेल्फ स्टडी की, खुद पे विश्वास था और उनका सिलेक्शन भी हुआ है, अच्छी रैंक से सिलेक्शन हुआ है। तो किसका क्या योगदान है? देखो, अगर मैं कोचिंग की बात करता हूं, आपने पहले कोचिंग कर रखी है तो आपको फिर से कोचिंग करने की कोई जरूरत नहीं है। आपके पास बुक्स है जो आपके पाठ्यक्रम को पूरा कर रही है, तो आप उन बुक्स को भी पढ़ सकते हो। आप कोचिंग भी जा रहे हो, लेकिन उसके साथ साथ आपको सेल्फ स्टडी करनी होगी। सेल्फ स्टडी पर जो है फोकस ज्यादा रखना होगा, सेल्फ स्टडी को ज्यादा महत्वपूर्ण माना जाएगा। आप जितनी ज्यादा खुद अध्ययन करेंगे, जितनी ज्यादा आप मेहनत करोगे, उतना ही फायदा होगा। सिर्फ आप कोचिंग गए, कोचिंग के भरोसे रहे, कोचिंग के नोट्सों से पढ़कर कि हम सिलेक्शन ले लेंगे, तो ऐसा कहीं नहीं हो सकता। पढ़ना आपको खुद को पड़ेगा, कोचिंग के अलावा भी आपको सेल्फ स्टडी करनी पड़ेगी। तो पर डे जो है फर्स्ट पेपर के लिए आप चार से पांच घंटे आपको अध्ययन करना होगा। फर्स्ट पेपर के लिए कम से कम पर डे आपको चार से पांच घंटे पढ़ाई करनी होगी। उन चार से पांच घंटे में आपको किस प्रकार से उन फर्स्ट पेपर को तैयार करना है उसकी अपन बात करेंगे। अब कोचिंग के अंदर भी सर ऑफलाइन या ऑनलाइन है ना, ऑफलाइन या ऑनलाइन। तो देखो, मैं ये कहूंगा कि ऑफलाइन में जो है आपका पैसा भी ज्यादा लगता है, आपका समय भी ज्यादा जो है वेस्ट होगा, व्यर्थ होगा, क्योंकि आपके नजदीक में ऑफलाइन कोचिंग मिले कोई जरूरी नहीं है, तो आपको घर से दूर जाना भी पड़ेगा, वहां पर आपका खर्चा ज्यादा होगा, आपका समय ज्यादा लगेगा। ऑनलाइन के बहुत से फायदे हैं। कैसे? मान लीजिए जैसे अगर मैं राजस्थान के इतिहास की बात करता हूं तो उसमें आपने इतिहास पढ़ रखा है, लेकिन इतिहास का कोई एक पॉइंट जो है या एक कोई टॉपिक आपका कमजोर है, आपने कोई भी एक ऑनलाइन कोर्स ले रखा है, तो आपने क्या किया, जो वहां पर मान लीजिए दस घंटे की क्लास है, उस दस घंटे की क्लास को आप एक दिन में पूरा कर सकते हो या दो दिन में पूरा कर सकते हो। ऑनलाइन के अंदर आपका जब मन करेगा तब आप वीडियो को देखकर अपना जो है पाठ्यक्रम को पूरा कर सकते हो। यह आपकी सुलभता पर निर्भर करता है, आपके लिए सुलभ होगा, अच्छा होगा ऑनलाइन। पूरा सेगमेंट आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, कोई भी एक सेगमेंट जो आपका कमजोर है आप उस सेगमेंट को तैयार कर सकते हो। जैसे मान लीजिए आपके राजस्थान का भूगोल है, राजस्थान के भूगोल के अंदर मान लीजिए आपका परिवहन का टॉपिक है वो कमजोर है, आपने कोई एक ऑनलाइन कोर्स ले रखा है, वो सस्ता हो जाएगा, सस्ता मिलेगा पहली बात। उसमें आपने देखा राजस्थान के भूगोल का परिवहन, परिवहन खोला, अपने नोट्स बनाए, तो पूरा राजस्थान भूगोल आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो मेरा मानना यह है कि आपके लिए सबसे बेस्ट जो रहेगा, सुलभ रहेगा, वो रहेगा ऑनलाइन कोचिंग।
क्योंकि बहुत कम नाम मात्र की फीस में मिल जाता है। घर के पास में लाइब्रेरी है, घर का माहौल अच्छा है, खाना अच्छा मिल जाएगा, सारी चीज़ें लाइब्रेरी में आपको जो है पढ़ाई का माहौल मिल जाएगा। तो मोटी रकम जो ऑफलाइन कोचिंग के नाम पे आपकी लगती है, आपको जो खर्चा है वो उससे बचेंगे सबसे पहले। दूसरी बात, भर्ती आएगी मान लीजिए चार छः बारह महीने बाद में, तब तक आप जो है बाहर रह रहे हो तो कई बार आपकी ऐसी परिस्थितियां आएगी कि आपको वहां से छोड़ना भी पड़ सकता है या आपके सामने ऐसी परिस्थितियां आती है। तो अगर आप घर पे रहोगे तो ये सारी चीजें आपको उनका सामना नहीं करना पड़ेगा, उन सभी मुसीबतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। ऑनलाइन अच्छा रहेगा। बुक्स, बुक्स की बात करेंगे। बुक्स आपके पास में जो भी गाइड है उसी को पढ़ना है। ऐसा नहीं है कि मार्केट में नाम सुना या उन सर ने नाम बताया, उन सर ने नाम बताया, आपने दस गाइडें या दस बुक इकट्ठी कर ली एक एक सब्जेक्ट की, और आप खुद कंफ्यूज हो जाएंगे कि कौन सी को पढ़ना है। तो सबसे बेस्ट है दस पुस्तकों को पढ़ने की बजाय एक पुस्तक को दस बार पढ़ा जाए। आप मार्केट से दस पुस्तकें लेकर के आओगे, उनसे बढ़िया है एक पुस्तक जो है उस पुस्तक को आप दस बार पढ़े। आपके पास जो भी एक बुक है, गाइड है, उस गाइड को आप बार बार पढ़े, निरंतर उसका अभ्यास करें, रिवीजन करें उसी से, तो वो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। ठीक है, अब बात करते हैं सिलेबस की। आपके परीक्षा का पैटर्न क्या है? परीक्षा पैटर्न अगर मैं बात करता हूं परीक्षा पैटर्न की, तो परीक्षा पैटर्न वरिष्ठ अध्यापक की, अब वरिष्ठ अध्यापक जिसके अंदर आपका संस्कृत डिपार्टमेंट का भी है और सामान्य शिक्षा विभाग जो आपके आरपीएससी करवाती है, दोनों के लिए महत्वपूर्ण है। तो यहां अगर मैं बात करूं तो दो पेपर होंगे आपके। परीक्षा का पैटर्न क्या है? दो पेपर है, फर्स्ट पेपर और आपका सेकंड पेपर। सेकंड पेपर जैसे आप जिस सब्जेक्ट से है, एसएसटी का है, हिंदी का है, अंग्रेजी यानी इंग्लिश का है, साइंस का है, मैथ का है या आपके संस्कृत का है, तो आपका ये मेन सब्जेक्टिव रहेगा। फर्स्ट पेपर की बात करें, यहां बात करते हैं तो जो ये आपके तीन सौ अंक का होता है और डेढ़ सौ परसेंट, एक सौ पचास परसेंट आते हैं। फर्स्ट पेपर की बात करें, ये दो सौ अंकों का है, दो सौ अंक और आपके जो है सौ परसेंट आते हैं। कितने परसेंट आते हैं? सौ परसेंट। आप कितने कर पाएंगे ये सारी चीजें डिपेंड करती है कि इस जो आपका पेपर होगा उसके अंदर पेपर किस लेवल का आया, अब मैं कहूं कि पिछले वर्ष की कट ऑफ को देखकर आप अनुमान लगा लीजिए, कोई मायने नहीं रखता पिछले वर्ष की कट ऑफ और इस वर्ष की कट ऑफ, क्योंकि इस वर्ष का पेपर कैसा आएगा वो उस पर डिपेंड करेगा। यहां बात करें 200 अंक में से, इन 200 अंक में आपको क्या-क्या आता है, तो राजस्थान का भूगोल, राजस्थान की राजव्यवस्था, इतिहास और संस्कृति, ये पोर्शन जो है आप मान के चलिए कि लगभग यहां मैं अगर बात करता हूं तो आपके 40% आ जाते हैं। 40% जो है राजस्थान का भूगोल, राजस्थान की राजव्यवस्था, राजस्थान का इतिहास और संस्कृति, यहां से 40% आते हैं। इसी के साथ राजस्थान समसामयिकी, राजस्थान समसामयिकी, ठीक है, यहां से जो है आपके 10% आ जाते हैं। कितने परसेंट आ जाते हैं? 10% राजस्थान समसामयिकी यानी करंट के, करंट के जो है आपके 10% आते हैं। इसके अलावा आपका जो है यहां बच जाता है मनोविज्ञान, मनोविज्ञान, तो मनोविज्ञान के जो है 20% आते हैं, यानी 40 अंक का मनोविज्ञान हो जाएगा। और उसके बाद जो है आपके अगला आता है भारत की अर्थव्यवस्था, भारत की अर्थव्यवस्था, भारत की राजव्यवस्था, विश्व और भारत का भूगोल, विश्व और भारत भूगोल, विश्व और भारत भूगोल। इनके अगर बात करते हैं तो जो है 30% इनके आ जाते हैं। कितने परसेंट? 30% इनके आते हैं। ये आपके 100 प्रश्नों का जो है पूरा मैटर हो गया। यहां पे अगर बात करते हो तो ये आपके पूरे 100 प्रश्नों का मैटर हो गया। 40% यानी 80 अंक का ये हो गया, ठीक है। 10% यानी 20 अंक ये हो गया, 20% यानी 40 अंक और 30% यानी कि 60 अंक।
तो 50% आपके सिलेबस का 50% तो जो है राजस्थान का है। राजस्थान का भूगोल, राजस्थान की राजव्यवस्था, राजस्थान का इतिहास, संस्कृति और समसामयिकी, 50% आपका यहां से कवर हो जाता है। फिर बात करते हैं तो 20% जो है आपका ये मनोविज्ञान वाला हो जाता है और 30% जो है आपका भारत का जो भूगोल, भारत और विश्व का भूगोल, भारत की अर्थव्यवस्था और भारत की राजव्यवस्था यहां से हो गया। अब बात करते हैं बुक्स की। देखो आपके पास जो भी बुक्स है, बुक्स की बात करता हूं, आपके पास कोई भी एक बुक या गाइड जो भी है उस गाइड को आप पढ़े। मैं यहां पे 2 4 5 गाइडों के नाम बताऊंगा, तो जरूरी नहीं है कि आपको वो गाइड खरीद कर ही लानी है। आपके पास है तो अच्छी बात है, नहीं है तो आप खरीद के ला सकते हैं, या फिर आपके पास कोई भी एक गाइड है तो उस गाइड को आप पढ़ सकते हैं। जैसे अपन बात करते हैं राजस्थान के इतिहास और कल्चर की, राजस्थान का इतिहास और संस्कृति, इतिहास और संस्कृति। मैं आपको एक ही बुक का नाम सजेस्ट करूंगा, ठीक है, वो जो है आप बुक पढ़ सकते हैं, उससे आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। सारे लगभग जो है 80-90% आपके क्वेश्चन वहां से आ जाएंगे। आपके पास किसी भी कोचिंग के नोट्स है तो आप उन नोट्सों से भी पढ़ सकते हैं, उनके साथ बुक को भी पढ़ सकते हैं, या आप कोई कोचिंग ऑनलाइन या ऑफलाइन कर रहे हो, आपकी जैसी इच्छा है, ऑनलाइन कोर्स ले लीजिए, उसके साथ बुक से आप स्वयं के नोट्स बना लीजिए, नोट्स तैयार कर लीजिए, वो सबसे बेहतर होंगे। तो ठीक है, इसके लिए आप नाथ पब्लिकेशन की जो बुक आती है, नाथ पब्लिकेशन की बुक, वो आपके लिए बहुत अच्छी होगी, है ना। नाथ पब्लिकेशन की जो बुक है वो आपके लिए अच्छी होगी। यहां से आपका 80 से 90% तक का जो है मैटर कवर हो जाएगा और 80 से 90% के जो आपके प्रश्न पत्र में जो क्वेश्चन होंगे वो मिल जाएंगे। नाथ पब्लिकेशन। ज्योग्राफी के लिए भी आप राजस्थान की भूगोल, भूगोल के लिए भी आप नाथ पब्लिकेशन की बुक ले सकते हो, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारी ऑथेंटिक बुकें भी आती है, या और भी जैसे प्रकाशन है, चयन प्रकाशन है, या आपका लक्ष्य की है, पनोरमा की है, या कलाम की है, या और भी कोई भी है, बहुत सारी बुकें, बहुत सारी जो है पब्लिकेशन कोचिंग वालों के आ रखे हैं, आपको जो अच्छी लगती है वो ले सकते हो। लेकिन मेरा ये कहना है कि जो है आप नाथ की ले सकते हो। समसामयिकी की बात करता हूं, समसामयिकी के लिए जो है आप मंथली मूमल आती है, वो मूमल पड़े करंट जीके की, उससे आपका कवरअप हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा जैसे आप बात करें तो जीजीडी का आता है, वो ले सकते हैं आप।
वो पढ़े, ठीक है, तो इनसे कवर हो जाएगा। राजस्थान की राजव्यवस्था की बात करता हूं, राजस्थान राजव्यवस्था, तो राजव्यवस्था के लिए जो है आप मार्केट से कोई भी एक गाइड खरीद के लेके आ जाए जिसके अंदर आपकी राजव्यवस्था दे रखी हो, वो गाइड आप लेके आ सकते हैं, उस गाइड से ये पढ़े। इतिहास के और कला संस्कृति के आपके पास नोट्स भी है तो भी आप काम चला लेंगे, लेकिन क्या है कि मान लीजिए आप मार्केट गए और वहां पे आपके सामने बहुत सारे कोचिंगों के नोट्स पड़े हुए हैं, आपने नोट्स उठा लिए और आप सोचेंगे पढ़ेंगे, तो उन नोट्सों से आप कभी नहीं पढ़ पाओगे, क्योंकि उनमें बहुत सारी करेक्शन होंगे जो आपको कोई करवाने वाला नहीं है। बुक्स जो होती है वो अपडेटेड होती है, ठीक है। दूसरी बात, आप भूगोल जो है या राजव्यवस्था जो है ये नोट्स से नहीं पढ़ सकते, करंट आप नोट्स से नहीं पढ़ सकते, तो इनके लिए आपको बुक लेनी होगी। फिर बात करते हैं मनोविज्ञान की। मनोविज्ञान कहां से पढ़े? तो देखो मनोविज्ञान की अगर मैं बात करता हूं तो सिकवाल की बुक आती है, सबसे आसान भाषा के अंदर सिकवाल की बुक लेके आओ, है ना। या पीडी पाठक की बुक आती है, पीडी पाठक अपनी पोथी, वो पढ़े। या फिर जो है अवनी पब्लिकेशन की बुक आती है, आप वो भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। वैसे और भी मार्केट में बहुत सारी बुकें आती है, ठीक है, आप उनसे जो है मैटर तैयार कर सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं। लेकिन सिकवाल की जो बुक है वो आपके सबसे बेस्ट बुक रहेगी। कैसे रहेगी? क्योंकि उसकी लैंग्वेज अच्छी है। और अगर मैं बात करूं तो यहां पे जो है आप इलेवेंथ ट्वेल्थ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास की जो है बुक आती है साइकोलॉजी की, वो साइको की बुक आप पढ़ सकते हो। जो साइको की आपकी बुक आती है, साइकोलॉजी की जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक आती है, वो बुक आप पढ़ सकते हो, बुक से तैयार कर सकते हो, ठीक है। राजस्थान जीके है, इतिहास है, भूगोल है या आपका राजव्यवस्था है, ये भी तैयार करने के लिए आप जो है छठवीं से लगा करके दसवीं तक या बारहवीं तक जो है बुक्स है उनका अध्ययन कर सकते हैं। एनसीईआरटी की जो बुक है उनको आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपका रह गया भारत और विश्व का भूगोल, विश्व और भारत भूगोल, विश्व और भारत भूगोल, विश्व और भारत भूगोल, इनकी आपको कोई भी एक गाइड लेके आनी है मार्केट से। राजव्यवस्था की बात करता हूं भारत की राजव्यवस्था, तो आप लक्ष्मीकांत की बुक आती है उसको पढ़ सकते हो, या बोधि प्रकाशन इसकी बुक आती है वो पढ़ सकते हो। और इसके अलावा जो इकोनॉमिक्स अर्थव्यवस्था है, अर्थव्यवस्था के लिए आप जो है आर्थिक समीक्षा पढ़े, आर्थिक समीक्षा। ये हमारी बुक की बात हो गई। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको, आपके पास ये बुक नहीं है तो आप मार्केट जाइए ये बुक लेके आइए। आपके पास बुक, जो भी आपके पास बुक या कोई गाइड है तो आप उसको पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास में कोई भी बुक या गाइड नहीं है, आप परचेज करना चाहते हैं, तो उस कंडीशन में जो बुक्स बताइए वो आप लेकर आ सकते हैं। इनका जो मैटर है वो पॉइंट टू पॉइंट मैटर है, अच्छा मैटर है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये ही आपको खरीदनी है, आपके पास नोट्स है तो इनके साथ आप बुक को देख सकते हो, या आपके पास कोई गाइड है तो उस गाइड को आप पढ़िए। फिर बात आती है अभ्यास के लिए कि भाई अभ्यास कैसे करें। कोचिंग वाली अपन बात कर चुके हैं अभ्यास, तो अभ्यास के लिए आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कीजिए, टेस्ट सीरीज जो है वो ज्वाइन करें, ठीक है, बार बार अभ्यास करें। या फिर जो है आप दिशा की बुक लेकर आ सकते हैं, नाथ पब्लिकेशन की भी बुक आती है, और भी कई सारे मॉडल पेपर या जो है सब्जेक्टिव बुक आती है जिसके अंदर प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन होते हैं, उनको आप निकाल सकते हैं ज्यादा से ज्यादा। टेस्ट सीरीज से अपना खुद का आंकलन कर सकते हो, बुक्स है दिशा की है, नाथ की है, या और भी कई सारी ऐसी बुक्स आती है। वो टेस्ट सीरीज जो है आप ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ज्वाइन कर सकते हो, ऑफलाइन भी कर सकते हो और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी आप ज्वाइन कर सकते हो, जैसा आपके लिए सूटेबल रहता है, जिस प्रकार से आपको सुविधा मिले वो, जिसमें आपको सुविधा हो वो ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे बात हमारी कंप्लीट होती है, पढ़ना कैसे है क्या है उनकी बात। तो मैंने आपको बताया चार से पांच घंटे पर डे जो है आप फर्स्ट पेपर को दीजिए, उसमें से जो है आप एक से डेढ़ घंटा आप मनोविज्ञान को दीजिए पर डे, डेढ़ दो घंटे जो है, एक से डेढ़ घंटा आप जीके को दीजिए, ठीक, डेढ़ दो घंटे जो भी है, आप जिस प्रकार से तीन घंटे पढ़ रहे हो, चार घंटे पढ़ रहे हो, पांच घंटे पढ़ रहे हो, उसको इस हिसाब से।
मनोविज्ञान को जो है आपको साथ साथ पढ़ना है। जीके के अंदर जो आपका कमजोर पार्ट है, जैसे मान लीजिए विश्व का भूगोल से आप शुरुआत करते हो तो कम समय में उसको कवर अप कर सकते हो। फिर भारत का भूगोल हो गया, फिर जो है आप भारत की राजव्यवस्था को तैयार कर लीजिए, आर्थिक समीक्षा बाद में पढ़ लेना एग्जाम से दो चार महीने पहले, ठीक है। फिर राजस्थान का भूगोल हो गया, राजस्थान की राजव्यवस्था हो गई, इतिहास हो गया, इनको आप उस हिसाब से अपने हिसाब से आप तैयार कीजिए। जो भी आपका कमजोर पार्ट है आप उसको तैयार करें, ठीक है। ये आपके पास में एक रणनीति होनी चाहिए जिससे आप जो है फर्स्ट पेपर में आपका 100 क्वेश्चन होंगे, उस 100 क्वेश्चन में आप जो है 80 प्लस का स्कोर कर सकते हैं। मैं ये मानता हूं कि आपने अगर 80 प्लस का स्कोर कर लिया तो बहुत ही अच्छा स्कोर होता है। वैसे पिछली बार की अगर मैं बात करता हूं, आपने देखा होगा पिछला जो सेकंड ग्रेड हुआ उसमें 40% वाला था, तो 40% अनिवार्य थे, यानी 40 क्वेश्चन आपको करने जरूरी थे। तो जब आप सब्जेक्टिव पे ज्यादा ध्यान देते, अपने सब्जेक्ट यानी सेकंड पेपर पे ज्यादा ध्यान देते हो और फर्स्ट पेपर को कमजोर मानते कि इसको कर लेंगे कोई दिक्कत नहीं, तो उस कंडीशन में फिर जो है आपके 40% ही नंबर नहीं आ पाते हैं, या जो है आप अन्य छात्रों से पिछड़ जाते हैं। जो छात्र रेगुलर तैयारी कर रहे हैं उनसे जो है आप काफी पिछड़ जाएंगे। तो अगर उनके बराबर बने रहना है, अच्छा स्कोर करना है, तो फर्स्ट पेपर को जो है साथ साथ तैयार करते चलिए। फर्स्ट पेपर के लिए आपको बता दिया गया कि ये ये मैटर है, ये ये बुक है जो आप पढ़ सकते हो। इसके अलावा और मैं बात करूं तो ऑनलाइन कोर्स जो भी है आपको जहां से भी अच्छा लगता है। ऑनलाइन कोर्स का मतलब है एक तो आपको कम जो है प्राइस में मिल जाएगा, आपके समय की बचत होगी, समय की बचत होगी। आप जो है अपने हिसाब से जब चाहो वीडियो को देख सकते हो, अपनी सुविधा के अनुसार, सुविधा अनुसार वीडियो देख सकते हो आप। यहां आपको जो है सेगमेंट यानी आपको पूरा कोर्स नहीं पढ़ना, आप ऑफलाइन कोचिंग में जाओगे तो वहां पे आपको पूरी फीस कोर्स की देनी पड़ेगी, ठीक है। और मान लीजिए एक कोर्स की बीस हजार रुपये फीस है, आपको पढ़ना सिर्फ भारत का भूगोल है या भारत विश्व का भूगोल पढ़ना है या भारत की राजव्यवस्था या अर्थव्यवस्था पढ़ना है, बाकी आपका जैसे राजस्थान वाला कंप्लीट है तो वहां पे ऐसा नहीं मिलेगा। तो उसके लिए आपको जो है ऑनलाइन जो कोर्स है वो नाम मात्र के शुल्क में मिल जाता है, नाम मात्र के शुल्क में, है ना, बहुत ही कम फीस में मिल जाता है। इसकी जो फीस होती है वो बहुत कम होती है, कम रेट में आपको कोर्स मिल जाता है। तो ऑनलाइन कोर्स ले लीजिए, लाइब्रेरी जाइए या घर पे भी जो है आप बैठकर अच्छे से अध्ययन कर सकते हैं, ठीक है। टेस्ट अभ्यास आपको ज्यादा से ज्यादा करना है, अभ्यास जो है अभ्यास आपको ज्यादा से ज्यादा करना है, ज्यादा से ज्यादा अभ्यास करना है।
दूसरा आपका मुख्य जो है मुद्दा वो सेल्फ स्टडी, सेल्फ स्टडी पर आपको फोकस ज्यादा करना है। मेन जो मुख्य चयन का, सिलेक्शन का जो मुख्य करण आप कह सकते हो, कर्णाधार जो आधार होता है वो सेल्फ स्टडी होता है। आपकी जो बुक्स है मेन मुख्य आधार है सिलेक्शन का, चयन का। ये आपकी जो कोचिंग है, है ना, कोचिंग और जो बुक्स है, कोचिंग और बुक्स तो आपके सिर्फ माध्यम है, चयन के ये माध्यम है। मुख्य जो आधार है वो सेल्फ स्टडी है। तो सेल्फ स्टडी को आपको फोकस ज्यादा करना है। कोचिंग जा रहे हो या ऑनलाइन कोर्स ले रखा है तो उसके अलावा आपको सेल्फ स्टडी पे ज्यादा फोकस करना है। ये आपकी फर्स्ट पेपर को लेकर के रणनीति होनी चाहिए, तब आप इसमें बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। और जो है आप उन टीम से जुड़िए जहां से प्रीवियस ईयर्स के पेपरों में जो है प्रश्न पत्र में क्वेश्चन आए हैं, उस मैटर को पढ़िए जहां से क्वेश्चन पूछे गए हैं। ऐसा नहीं है कि आप भारी भरकम नोट्स बनवा रहे हैं या नोट्स भर भर के बना के, कॉपियां भर भर के आपने नोट्स बना लिए और वहां से कुछ भी नहीं पूछा जा रहा है। उस टीम से जुड़िए जहां से सर्वाधिक सिलेक्शन हो रहे हैं, जहां से बच्चे पढ़ रहे हैं, वहां पे जुड़िए। आप किसी भी एक संस्थान से जुड़िए जहां से आपको उम्मीद है कि हाँ यहां से जुड़ने पर मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, उस पर आप विश्वास कीजिए। आपके पास जो भी बुक्स गाइड्स है उस पर विश्वास कीजिए और अध्ययन में लग जाइए, आपको सफलता मिलेगी। ठीक है, बाकी जो और भी कोई जानकारी होगी तो समय-समय पर आपको उपलब्ध करवाते रहेंगे। मिलेंगे अगले जानकारी के साथ, तब तक के लिए मस्त रहे, हंसते रहे, मुस्कुराते रहे, पढ़ते रहे, अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत।